नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। आप लोग को बताने वाले हैं, अगर आप Graduation pass करने के बाद 2024 में इंतज़ार कर रहे हैं BA Pass 50000 रुपये के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए, तो आप लोग के लिए अच्छी खबर है कि इसके विषय में हम संपूर्ण जानकारी देंगे कि पोर्टल जो है किस महीने में खुलने वाला है, साथ में कौन कौन से सेशन के छात्राएँ जो है इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। सबसे पहले Video शुरू करने से पहले आप लोग का कुछ क्वेश्चन है, उस चीज़ को हम आपके साथ बताते हैं कि आपका क्या क्या क्वेश्चन रहता है। देखिए, आप लोग में क्या है, बहुत ऐसे लोग हैं जो कि Video सीधा थंबनेल को देखते हैं, उस पर क्लिक करते हैं, अगर उनके हिसाब से Video मिलता है तो ठीक है, नहीं तो उसको स्किप करके आगे करके देख लेते हैं। देखिए, ऐसा नहीं है, Video को पूरा देखा करिए, उसमें बहुत सारा चीज़ ऐसा है जो मुझे भी बीच बीच में याद आता है, जो मैं बीच में बोलता हूँ। तो आपको बीच में देख लीजिए, पाँच मिनट का ज़्यादा से ज़्यादा Video होता है, पाँच से छः मिनट का Video मैं बनाता ही हूँ, तो उसमें सारा कुछ एक्सप्लेन रहता है। उसको अगर आप सुन लेंगे तो मे बी आपका जो भी कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। बाद में आप लोग कमेंट करते हैं ये नहीं है वो नहीं है, तो वैसे में क्या है, अगर आप पूरा Video नहीं देखेंगे तो कैसे पता चलेगा आपको क्या क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। अभी हम आपको देखिए कुछ क्वेश्चन है। आप लोग का रहता है कि योजना का लाभ कब तक मिलेगा, मुझे बताइए। आप लोग का क्वेश्चन रहता है कि आवेदन कब से शुरू होगा। हम मेरा मैंने जो है दो हज़ार उन्नीस बाईस का था, मेरा नाम नहीं आया था। कुछ लोगों का कहता है कि हमने पास कर गया, मेरा अभी तक जो है कब से पोर्टल शुरू होगा बताइए। कुछ लोगों का रहता है कि हम जो है किस डिवीजन वाले को पैसा मिलेगा, हम फर्स्ट किए हैं, सेकेंड किए हैं, थर्ड किए हैं, तो किस डिवीजन वाले को पैसा मिलेगा। बहुत का रहता है कि जो बहुत सारा जो है आ, मैं बता दूं कि जो आप लोग का कन्फ्यूजन रहता है कि हम शादी कर लिए हैं या तो मुझे पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, बहुत सारा कन्फ्यूजन है। उसके बाद ये भी है रहता है कि आधार कार्ड में जो है हमने पीछे का जो एड्रेस है वो पति का नाम कर लिया है, जहां हमारा शादी हुआ है वहाँ का कर लिया है, तो क्या वैसे लोगों को पेमेंट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, हमारा पेमेंट फंसेगा तो नहीं या फिर मेरा आवेदन रिजेक्ट तो नहीं होगा। तो वैसे सब क्वेश्चन हम इस Video में बताएंगे कि उसका कुछ जितने भी क्वेश्चन हमने बताया इसका सारा का सारा हम आपको आंसर देंगे। साथ में यही बताएंगे कि इस पोर्टल जो है आखिर किस मंथ खुलने वाला है, ताकि आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। अगर आप बे-, बा-, काफ़ी बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि आवेदन कब शुरू होगा, उन्नीस से बाईस सेशन का, बीस से तेईस का और इक्कीस से चौबीस का, तो इसके विषय में हम संपूर्ण जानकारी देंगे। लेकिन देने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को लाल बटन दबाकर Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह के इन्फॉर्मेटिव Video देखने के लिए। हाँ, आप लोग का एक क्वेश्चन और रहता है कि अगर जो छात्राएं प्रमोटेड कर गई हैं तो क्या उनको पेमेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये भी क्वेश्चन था। आइए हम आपको एक एक करके सारा का सारा जानकारी देते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन का आप क्लियर कर दें कि जो छात्राएं प्रमोटेड कर गई हैं उनको इसका लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको लाभ दिया जाएगा। दूसरा क्वेश्चन था कि जो है हम किस डिवीजन वाले को पैसा मिलेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड। आप कोई भी डिवीजन है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, तो आपको इसका पेमेंट दिया जाएगा। बहुत लोग का ये भी क्वेश्चन रहता है कि सर जो है हम जो है यूपी से हैं और हमने बिहार में जो है Graduation किया तो क्या मुझे इसका लाभ मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा, लेकिन तभी मिलेगा अगर आपका निवास जो होता है, जिसको आप बोलते हैं निवास प्रमाण यानी रेसिडेंट सर्टिफिकेट, अगर वो आपके बिहार का बना हुआ है तो आपको उसका लाभ मिल जाएगा। साथ में यह भी रहता है कुछ लोगों का कि हमने जो है यूपी से झारखंड से पास किया है Graduation, क्या मुझे इसका पचास हज़ार का लाभ मिलेगा? तो जी नहीं, ये ओनली फॉर बिहार वाले के लिए है। अगर बिहार से अगर आप हैं, बिहार में अगर आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से पास करा है तो आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको इसका जो है लाभ मिलेगा।
अगर आप कोई भी डिवीजन है तो उसका लाभ आपको दिया जाएगा। साथ में अगर आपको शादीशुदा भी अब अगर हो चुके हैं तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, आपको भी इसका लाभ दिया जाएगा। साथ में अब रही बात कि आवेदन कब शुरू होगा और जो है आखिर अभी तक जो है जो जून में शुरू होने वाला था आवेदन की प्रक्रिया वो क्यों नहीं हुई है शुरू और कब तक हो जाएगा, तो आपको हम बताते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि कुछ ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जहां की अभी तक जो है सेशन इक्कीस से चौबीस का वहां अभी तक जो है रिजल्ट पेंडिंग है, जो अभी तक नहीं दिया गया है। हम आपको क्लियर समझा देते हैं कि पीपीयू, साथ में मगध यूनिवर्सिटी और बिहार यूनिवर्सिटी, बहुत और भी कुछ ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जहां की अभी फॉर्म ही बना रहा है पार्ट थर्ड का, तो बहुत ऐसी जगह है जहां पे कि जो है अभी तक उसका जो है रिजल्ट एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट नहीं आया है। तो वैसे केस में क्या है कि इस कारण से आप देखिए जब भी पोर्टल को ओपन किया जाता है बिहार ग्रेजुएशन पचास हज़ार के पचास हज़ार रुपये के लिए, तो उसमें क्या होता है कि एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है सभी यूनिवर्सिटी का रिजल्ट देखती है कि कौन कौन सा जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने जो है अपना रिजल्ट पब्लिकेशन कर दिया है। उस हिसाब से जो है सब पे मद्देनजर रखते हुए पोर्टल को ऑन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि अगर तिलका मांझी यूनिवर्सिटी का जो है रिजल्ट बन गया है तो शुरू कर देंगे, या फिर पाटलिपुत्रा का, या फिर जिस भी यूनिवर्सिटी का, सारे यूनिवर्सिटी पे नज़र रखते हुए जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट कदम उठाती है, उसके बाद ही पोर्टल को ऑन करती है। याद रखिए के बाद हरदम कि अगर एक दो यूनिवर्सिटी अगर डिले है और बाद बाकी का रिजल्ट क्लियर हो चुका है प्रत्येक सेशन का, तो वैसे केस में क्या है कि उनको अब बीच में पोर्टल को ओपन किया जाता है। बाद बाकी अगर बहुत सारा यूनिवर्सिटी जो है पेंडिंग रहता है तो वैसे केस में क्या है कि पोर्टल को ओपन नहीं किया जाता। अभी जो ओपन नहीं हो रहा है इसका एक मेन कारण है कि पीपीयू हुआ, मगध यूनिवर्सिटी हुआ, बिहार यूनिवर्सिटी हुआ, ऐसे बहुत ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जिनका इक्कीस से इक्कीस से लेकर चौबीस सेशन का रिजल्ट अभी तक पेंडिंग है, आया नहीं है। इस कारण से जो है अभी सबका जो है अभी पोर्टल को बंद करके रखा गया है, अभी तक ओपन नहीं किया गया, जबकि बताया गया था कि जून में जो है शुरू कर दिया जाएगा। साथ में बहुत ऐसा भी एक प्रॉब्लम देखने को मिला है कि 20 से 23 सेशन जितने भी छात्राएं थे जो पास की थी 20 से 23 वाले, उन लोग को अभी तक ओरिजिनल मार्कशीट नहीं मिला है जिसपे कि जो है उसका सीरियल नंबर मेंशन होता है। आपको पता ही है कि जब आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो उसमें शायद सीरियल नंबर लिया जाता है वगैरह वगैरह, तो वो भी अभी तक उनको नहीं मिला है, ऐसा जो है सुनने में आया है। बहुत ऐसे यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राएँ हैं छात्राएँ हैं जिनको कि बीस से तेईस सेशन का उनका ओरिजिनल मार्कशीट अभी तक उनके हाथ में नहीं मिला है। इस कारण से भी थोड़ा सा डिले किया जा रहा है ताकि जो है कोई बच्चे इस लाभ से वंचित ना रह जाएँ। दूसरी बात क्या है कि जब आप इसका Official website पर आएंगे तो कन्या उत्थान या जो है आप देख सकते हैं Graduation pass के लिए इसके Official website पर अभी तक किसी भी प्रकार का कोई विशेष अपडेट छः महीने से अभी तक नहीं आया है। जो भी अपडेट है वो पुराना वाला ही अपडेट देखने को मिल रहा है, उसके बाद अभी तक कोई विशेष अपडेट इसके अंदर है नहीं, जो कि मैं आप लोगों के साथ साझा करूं। तो अभी रिजल्ट देखिए, अभी तक जो है आपको मैं बता दूं क्लियरली कि अभी तक जो आवेदन शुरू नहीं किया गया उसका एक मेन कारण है डेट, जो आप जानना चाह रहे थे कि कब तक डेट है, कब से आवेदन दिया जाएगा। तो आपको हम क्लियर बता दें कि आवेदन जो है उम्मीद जताया जा रहा है कि जुलाई के लास्ट वीक तक ओपन किया जाएगा, लेकिन इसके लिए अभी तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है और ना ही अनऑफिशियल। एक मैं एक्सपेक्टेड डेट बता रहा हूं कि जुलाई में शुरू किया जाना चाहिए, लेकिन अगर नहीं किया जाता तो इसका एक मेन कारण है कि सभी का जो है बहुत ऐसी यूनिवर्सिटी है जिसका कि रिजल्ट इक्कीस से चौबीस का पेंडिंग पड़ा हुआ है। और देखिए प्रत्येक सेशन के लिए बार बार पोर्टल को ओपन नहीं किया जाता है, एक बात आप हरदम याद रखिए, एक बार ऑन किया जाता है ताकि जितना ही बच्चा जो है बल्क में एक बार में आवेदन लिया जाएगा और एजुकेशन डिपार्टमेंट फिर उसको वेरीफाई करती है, उसको पेमेंट करती है। अब तो आप समझ गए होंगे, उम्मीद है कि जुलाई के जो है लास्ट वीक में शुरू किया जाएगा। अगर नहीं होता है तो फिर हो सकता है कि अगस्त में ही फिर पोर्टल को ऑन किया जाएगा। हालांकि इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगा सबसे पहले हम वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि आखिर क्या चल रहा है, इसका आवेदन कब तक शुरू किया जाएगा। अब रही बात, कुछ लोगों का ये भी कॉमेंट था कि हमारा जो है पेमेंट पेंडिंग बता रहा है, हमारा सेशन उन्नीस से जो है क्लियरली जो है अलग अलग सेशन का है हमारा, और जो है कब तक होगा, उन्नीस से बाईस है, बीस से तेईस का हमने अप्लाई करा है, लेकिन मेरा अभी तक पेमेंट पेंडिंग है, या फिर subject to ability fund fund लिखा हुआ, कब तक पेमेंट आएगा। तो आप याद रखिए जुलाई के जो है जुलाई के पाँच तारीख के बाद पेमेंट एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज कर दिया जाएगा, क्योंकि एजुकेशन डिपार्टमेंट फंड जो है आ चुका है एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और जल्द ही सबका जो है पेमेंट लिस्ट जो है बन चुका है ऑलमोस्ट का, और जल्द ही सबके पेमेंट में पैसे को भेजे जाएंगे। ऐसा जो है मुझे जैसा कि थोड़ा बहुत मैंने आइडिया लगाया, पता लगाया है। हालांकि इसके लिए कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है कि जुलाई में ही पेमेंट दिया जाएगा, लेकिन विभागीय कुछ सूत्रों से पता चला है कि पेमेंट जुलाई के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएगा। जितने भी लोग आवेदन कर चुके हैं, और रही बात जिन लोगों का नाम ऐड नहीं हुआ है, जो लोग आवेदन करने से चूक गए थे या फिर जिनका कुछ गलत हो गया था वो भी चूक गए थे, तो आप लोग को घबराने का सकता नहीं है। जैसे जैसे सब यूनिवर्सिटी का जो रिजल्ट है वो क्लियर होगा तो सबका डाटा को फिर से अपडेट किया जाएगा और फिर से आपका आवेदन लिया जाएगा। जल्द ही उम्मीद है कि जुलाई के लास्ट वीक तक इसका पोर्टल को ओपन किया जाएगा। अगर नहीं किया जाता है तो उम्मीद है कि फिर अगस्त चला जाएगा और फिर अगस्त में ही पोर्टल को ओपन किया जाएगा। उम्मीद करते हैं हमने जो बात बताया, जो हमने आपको जानकारी दी वो काफ़ी ऑथेंटिकेट होगा। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप मुझे अभी ही फॉलो कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।